नमस्कार प्रवार्स अक्षिन विस्ट नटकोर आप सभी का स्वागत है विपक्षी गठमंदन इंडिया की समन्वे समीति के आज पहली बैठक हुई जिसमें आगे की रन्नीती सीटों के तालमेल चुनाव अभियान कारकरम और जन्द सभाव समेत विभिन मुद्दों पर च देश्वी आदो जनता दली उनाटेट के संजय जह आमाधी पार्टी के रागव चड़ा शिवसेना यूबिटी के संजे राउत नैश्नल कॉंफरेंस के उमर अब्दुल्ला पेपल्स डेमोक्राटिक पार्टी की महभुवा मुफ्ति और कुछ अन्य नेता शामिल हुए ब गठन किया था समन्वे समिती विपक्षी गठवंदन की शीर्ष निर्णय लेने वाली संस्था के रुप में कारे करेगी इस समीती के एक और सता से त्रिणमुल कॉंग्रस के महासाचीव अभिशेक वेनर्जी इस बैठक में शामिल नहीं हुए क्योंकि प्रवड़तर चूंगे रच्चिन ौच फोट्म्सаватьडिस घिस सम्मार्डें शूट से थापड़़् ौ जप भाई है इस थास। जब रुप निखना प्रिणमुल कॉंग्रस कॉंग कोईनगा के मुटन था Moreूरा द सित्वर्ण थास कॉंग्रश परफ टेर्म लेता है कर दरदा भाउट बार बार्त तोडने का थाटर भॉप फॉड तोड पर अन्वाल पर पॉड तोडने पॉड एट कर दोड और ले खा झालता है बात्यायिस, अप्रॉबलायमग और प्राफ्मेज़ ऎ। भर्सिप पिकर एगने की साथ चांस। ट चैसाथिस सब्सक्राइब य तो इस प्राइब ट अपोर निंप प्राइब ट थास करिकर प्रठाइब। इंड पाती स्थांट्राइब रार सेथे स्थाटर्क पडिसे सथा इंटीटिस Šा रार केहिरा जा जाओं है आफ इंड एलूझ पड़抏're- ऑन की सित्फवत ALLीवा है कई ट्रॉप में है कई अप्यान? मैं हैंतना और उन जाओ था म्या organized से थे पूप इंड नहींत है आजर, तो जो पर विल्स वे इस सुवारी दिस्कूशन लिवी निवी झाहिए पर प्रनstellung पर प्रमस्ट बिल्स परर्ष तर्फ से इसी के वीड समय लाइए कृष रुष वी झाहिए इस पनाध इंटेशन को प्रमस्ट इसकूशन लाइए प्रमस्ट टिसकूशन पर अलुके कि जो बैठक में फैसला हुआ वो एक joint statement के माध्यम से आप सब के सामने रखा गया है joint statement हमारी जो coordination समीति है उसका हमने बना कर आज जो भी मुद्दे आज coordination समीति के भीतर लाए गए जिन पर चर्चा हुई उनके जवाब दिये गए है मैं आ रहा हूँ जवाब दिये गए है और मोटे मोटे तोर पे जो फैसला लिया गया है वो एक तो यह है कि जल्द से जल्द तमाम पार्टियां आपस में बैठ कर जो member parties हैं वो seat sharing पे चर्चा करकर फैसला लेंगी दूसरा एक public rally joint public rally भुपाल में करने का फैसला लिया गया है जो अक्तूबर के पहले हफते में होगी और मुख्य तोर पर जो मुद्दे इस rally में highlight किये जाएंगे वो रहेंगे बेरोजगारी भश्टा चार और महंगाई तीसरा फैसला जो लिया गया है वो यह है कि respective member parties है वो car senses की मुद्दे को उठाएंगी और चौथा यह लिया गया है और चौथा यह लिया गया है कि कुछ ऐसे जो हमारी media subgroup से recommendation आई थी कुछ ऐसे anchors हैं जो देश में भढ़काऊ बहस कराते हैं उनकी सूची जारी करकर उनसे इंडिया alliance उनके शोस पर जाना बंद करेंगे जो भी आज सदस से member parties आज जो मौजूद थी coordination समितिगी उन सबकी सहमति हैं जो लोग आज मौजूद नहीं भी हो पाए थे कोई और वेस्तता के कारण उनसे हम चर्चा करेंगे लेकिन आज जितने लोग इस बैठक में मौजूद थे सबकी सहमति है का सेंसे राजितिक पलपल बदलते में भी एक गटना करम है और सबैं लोकतांत्रिक जवाब भी लोगों को मिलता है और पुल मिलाकर के जो आज की इस बैठक में बात आई है बेनुकुपाल जी ने आपके समख्ष रखा है और सभी घटना करम पर नज़र रखते हुए भारत एलाइंस भी इंडिया एलाइंस भी अपने रन निती पर काम कर लाएं दूसरे और द्रमुक्त के नेताओं के और से की जा रही सनातन धर्म विरोधी टिपणियों के मद्यनेजर विपक्ष पर हमला जारी रखते वे बीजेपी ने विपक्षी दलों के गठमंदन की स मन्वे समीती करार दिया है बीजेपी प्रवक्ता संभीत पात्रा ने इस मुद्दे को लेकर कॉंग्रेस नेता सोनिया गांधी पर भी ठीका हमला बोला और आरोप लगाया कि उन्होंने मशूर रहस्ते मही किताब मर्डर शीरोट की तर्च पर एक किताब मर्डर ऑफ हिंद हिंदू कोडिनेशन कमिटी किस प्रकार से हिंदू धर्म को समाप्त किया जाए उसको लेकर 26 दल आज बैठने वाले हैं सुबह से ये न्यूज टीवी पे चल रहा है मगर कुछ चैनल ये भी दिखा रहे हैं कि इस मीटिंग में सीट सेरिंग के बारे में चर्चा होगी ये तमाम पॉलिटिकल पार्टी बैट के चर्चा करेंगे कि किस प्रकार से कौन किस सीट से लड़ेगा प्रचार क्या होगा चुनाओ के मुद्दे क्या होंगे मगर सुबह से ये भी देख रहे हैं कि आपस में खीचातारी कोडिनेशन हो उससे पहले नॉन कोडिनेशन नॉन कोपरेशन शुरू हो गया है हरियाना में सीट कैसे बटेगी जेडियू में क्या होने वाला है अधिरंजन चौधरी जी ममता बेरर जी के खिलाफ प्रेस कॉन्फेंस कर रहे हैं डिस कोडिनेशन आरंब हो गया है तो दरसल ये कोई शीट सेरिंग प्रचार प्रसार मुद्दों और मैनिफेस्टों की बैठक नहीं है जो दो-तीन दिन पहले उनके एक महत्वपून सदस्य ने कहा था कि हम 26 पॉलिटिकल पार्टीज है और हमारा एक ही मत है कि हिंदू धर्म को किस प्रकार मिटाना है हिंदू धर्म को किस प्रकार समाप्त करना है आज Anti-Hindu Coordination Committee की उसी विशय पर बैठक होने वादी है मंदुगर्ण मुझे बड़ा आश्चरे लगता है मुझे दुख लगता है देंगू, मलेरिया, कॉरोना, लेप्रसी, एड्स ये हिंदु धर्म को इस प्रकार की बिमारियों से आप कमपेर करते हैं हम तो जो बिमार है उसे किस प्रकार से ठीक किया जाए हर बिमार के प्रती समवेदन शीलता ये हिंदुस्तान का धर्म है और एक तरफ आप देखिए हिंदु धर्म डेंगू है हिंदु धर्म एड्स है पूरे विश्व के लिए मिनेस है, इस वर्ल्ड मिनेस अभी एक बहुत बड़े नेता जो ये एंटी हिंदु कोडिनेशन कमिटी के सदस्य है उन्होंने कली कहा है कि हिंदु धर्म एक वर्ल्ड मिनेस इस वर्ल्ड मिनेस इस शुड़ बी थ्रोण आउट दे वर्ल्ड फोरम इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग मैं यहां पूझता हूँ मैं मेरे यहां पर कई भाई भाई बहन रिपोर्टर्स बैठे हुए है कैमरा मैन बैठे हुए कोई शिव को मानता है कोई शक्ती की उपासक है कोई भगवान विश्णू का उपाशक है क्या शक्ति का उपासना करना डेंगुग समान है क्या शिव की पूजा करना शावण के महीने में मलेरिया है क्या मंगलवार का वरत रखना और जै बजरंग बली करना ये एड्स है क्या भगवान की पूजा करना ये कौरोना है धिकार है ये लोग जो इस माटी के नहीं हो पाए जिस मटी में कंकर कंकर संकर जहां बसता है जो लोग इस मिटी के नहीं हो पाए जो लोग इस धर्ती के नहीं हो पाए वो इस देश के गरीब के क्या हो पाएंगे हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके